हाई गाईज मैंने इस मिलाब गुक्ता और यूड़ वाचिंग में यूड़ चैनल एग जी एजटेंवेंट दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एप्रेल सेशन 2023 के स्टूडेंट्स के लिए जो लोग एप्रेल 2023 में अपने एक्जाम्स को देंगे या उसमें एक दिसंबर से लेकर 10 जनवरी तक आप अपनी एक्जाम फीज को जमाख कर सकते हैं विदाउट लेट फीज के साथ तो सबसे पहले क्या करना है आपको सम्मिट एक्जाम फीज को सम्मिट कर लेना है अगर आपका सिंगल सबजेक्ट है तो उसकी फीज होगी उसमें अगर कर नहीं है तो उसकी फीज होगी 250 रूपीज लेकिन अगर वो प्रैक्टिकल भी है और थेलरी भी है तो उसकी फीज टूटल बनेगी आपकी 370 रूपीज तो इसे साब से काल्कुलेट करके आप अपनी एक्जाम फीज सम्मिट कर सकते हैं इसके बाद आपसे बात करेंगे क अप्लोड TMA at student portal अब ये student portal पे TMA को अप्लोड करने का सही तरीका आपको पता होना चाहिए आपका जो PDF है जिसमें आपने जैसे मालेजे आपने TMA को बनाया पेपर पे उसके बाद अपने मुबाइल से उसकी फोटो जी और उसको इस PDF में convert कर दिया जब आपने JPG में convert कर द जिन बचों ने exam fee submit नहीं की उनको बहुत बड़ा नुपसान होगा सबसे पहला नुपसान कि वो आपने TMA upload नहीं कर पाएंगे और उससे भी बड़ी बात कि practicals और theory के paper भी वो नहीं दे सकते अगर आप अपने exam fee submit नहीं करते तो NMS board इसका मतलब एक ही जानता है कि इस बार आप अपने exams नहीं देना चाहते शायद आपका मन हो कि आप next time अपने exams की fees जमा करके paper देना चाहोगे तो ध्यान रखिएगा आपको exam fees तो हर हाल में सबसे पहले submit कर लेने चाहिए अगर आप अपनी exam fees हमसे submit करवाना चाहते है नीचे मेरा WhatsApp नमर है contact कीजे हमारे team से और अप आपनी exam fees को तुरंट submit करवा लेजिए. Point No.3 देखिए get 20 out of 20 marks in TMA with our service. अगर आप हमारी service लेना चाहते हैं तो उसमें हम खुद आपके exam fees भी submit कर सकते हैं और साथ ही आपके सभी TMA हाथो हाथ upload कर देंगे. इसके लिए कुछ limited charge होता है जो आपको pay करना होता है और हमारी team TMA में full 20 out of 20 marks लाने के लिए यानि कि 20 में से 20 marks पूरे आएंगे आपके सभी subjects के अंदर बस आपको हमारे WhatsApp नमर पे contact करना है और आपको कहना है कि yes I want to get my TMA updated on my student portal through you. तो हमारी team जो है वो आपको help करेगी और आपके i-card के through आपके student portal पे सभी TMA upload कर देगी. इसमें आपको TMA ब पर contact कर सकते हैं और अपने TMA हाथ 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 upload कर वा सकते हैं तो अगर आप जॉब्डूर है अगर आप housewife हैं और आपको नहीं पता TMA कैसे बनाया जाता है या अभी तक TMA को कोई भी option आपके पास नहीं है या TMA के solutions आपके पास नहीं है तो आप यह service हाथ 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 लेकर फ तो उसके service का मैं आपको सारा system अपनी next video में बताने वाला हूँ साथ ही important questions से related कुछ बात कर लेते हैं यहां पर अगर आपके पास books नहीं है यह आप TMA में ही उलजे हुए हो यह आपको नहीं पता है कि NMS board का paper इस बार कैसे आने वाला है तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि N 20 plus marks भी आपके आ सकते हैं अगर आप इन अगर आपको यह PDF से पढ़ते हैं तो तो अगर आपको यह PDF चाहिए तो उसके लिए आप हमें WhatsApp पे contact कर सकते हैं अपने subjects बता सकते हैं और आपको यह सभी PDF मिल सकते हैं बिल्कुल easy और आसान से amount के अंदर यानिकि इसका कुछ हमने रखा हैं ताकि हिंदुस्तान की सभी students जो की April 2023 में अपने exams देने जा रहे हैं वो अराम से इन PDF के थुरू अपनी साम को बचा सके तो इसके लिए हमने इनके price को बहुत ज़्यादा reduce करवाया है पीछे से ताकि आप लोगों की help हो सके तो यहाँ पर मैंने आपको सब ब मैंने आपको बता दिया यह PDF सा पढ़के चले जाएए आपको और कुछ पढ़ने की जुरत नहीं पढ़ेगी आप अराम से अपने April 2023 के exams में clear होके और अपना result पास का करवा सकते हैं मिलूँ आपसे नेक्स वीडियो में जिसमें मैं आपको practical से related सारी जानकारी देने वाला ह और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरू कर लिजेगा वीडियो को लाइक और शेयर और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए वीडियो को ज़ादा से आदा मैं में लागता मिलूँ आपसे नेक्स वीडियो में तिल देन गुट बाई